नमस्कार, मैं Manish Verma, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल पर। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं प्राकृतिक अवस्था और राज्य पर Hobbes की थॉट से वो बताना है, इसकी आपको आलोचना भी करनी है और परीक्षण का मतलब क्या होता है आपको इसका कंक्लूजन भी देना है, क्या सही है क्या गलत है, ये दोनों ही आपको बताना होगा। प्राकृतिक अवस्था के विषय पर Hobbes के विचारों की विवेचना कीजिए। इसी क्वेश्चन को अथवा में इस तरीके से पूछा जा सकता है, इसलिए मैंने आपको तीन क्वेश्चन दिए हैं जो कि सिमिलर हैं आपस में। प्राकृतिक अवस्था पर Hobbes के विचारों की आलोचनात्मक समीक्षा कीजिए। इसी क्वेश्चन को आप इंग्लिश में भी देख सकते हो, critically examine Hobbes views on natural state and state. State of nature की कंडीशन के ऊपर Hobbes के क्या थॉट्स हैं आपको ये बताना है। इससे पहले आपको ये जानना है कि Hobbes आखिर है कौन। थॉमस हॉब्स इसका पूरा नाम है, जिसका जन्म 5 अप्रैल 1558 को इंग्लैंड में हुआ। आपको ये पता होना चाहिए कि पूरे वर्ल्ड में मिडिएवल एज के अंदर, कब, मध्यकालीन काल में, मध्य युग के अंदर पूरी दुनिया में कौन सा युग चल रहा था? राजतंत्र। एक ऐसा राजतंत्र जहां पे राजा डिक्टेटर हुआ करता था। यहाँ पे सामंतवाद भी चल रहा था। सामंतवाद का मतलब क्या होता है? फ्यूडलिज्म। फ्यूडलिज्म का मतलब जहाँ पे सबसे ऊपर राजा होगा, उसके नीचे सामंत होंगे। सामंत का मतलब फ्यूडल, जिसको हम लैंडलॉर्ड के रूप में जानते हैं, जमींदार, बड़े-बड़े जमीनों का मालिक जो फार्मर से खेती करवाते हैं। तो इस तरीके से ये तीन सिस्टम हुआ करता था सामंतवाद यानी कि फ्यूडलिज्म के अंदर। सबसे ऊपर किंग, फिर फ्यूडल्स, लैंडलॉर्ड्स, that means सबसे नीचे होंगे फार्मर्स। तो मिडिएवल एज के अंदर काफ़ी अंधकार यानी कि डार्क एज के रूप में सभी लोगों पे अंधविश्वास फैला हुआ था भाई। चर्च और स्टेट, that means politics और स्टेट आपस में जुड़े हुए थे। लोगों को इतना लिबर्टी था नहीं, स्वतंत्रता था नहीं, समानता था नहीं। तो लोगों को इसी चीज़ से अवगत करवाने के लिए, यही बताने के लिए Hobbes ने सबसे पहले उदारवाद का कॉन्सेप्ट दिया। किसका कॉन्सेप्ट? उदारवाद का, जिसको हम लिबरलिज्म के नाम से जानते हैं। अब ये उदारवाद क्या है, चलिए आपको पहले मैं ये बताता हूँ। उदारवाद का मतलब क्या होता है? जब लोगों को liberty, right and right to life, property, equality, justice, democracy, जो इसकी बात करें, यानी कि स्टेट मिनिमम शासन करेगा, बाकी लोगों को जीना कैसे है वो अपना शासन खुद ही कर लेंगे, जो हम उदारवाद का कॉन्सेप्ट देखते हैं। लेकिन इस उदारवाद को लाने में Hobbes ने अपना सबसे पहला कंट्रीब्यूशन इस नाम पे दिया। इसने ये कहा कि स्टेट कम से कम रोल करेगा अपना, उसकी जो भूमिका है लोगों के चलाने में या लोगों पे शासन करने में वो मिनिमम होगी। स्टेट अपना कम योगदान देगा, बाकी प्राइवेट सेक्टर के अंदर लोग खुद ही अपना सारा काम कर लेंगे। ये तो बेसिक नॉलेज रही Hobbes और उदारवाद के बारे में। लेकिन जो क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है वो पूछा गया है प्राकृतिक अवस्था पर Hobbes के विचार बताना है। तो आपको बताना है कि प्राकृतिक अवस्था क्या है, और स्टेट के ऊपर Hobbes के क्या व्यूज़ हैं। तो इन दोनों को बताने के लिए अब आपको ये समझना होगा कि दुनिया भर के अंदर राइट्स के लिए टाइम टू टाइम डिमांड की गई है। राइट्स या अधिकार लोगों को दान में नहीं मिलती, इसके लिए काफ़ी संघर्ष करना पड़ता है। हम देखेंगे तो अमेरिकन रेवोल्यूशन हुआ, वहाँ पे आज़ादी के लिए संघर्ष, फ्रेंच रेवोल्यूशन हुआ, वहाँ पे आज़ादी के लिए संघर्ष, that means equality के लिए, फ्रेटर्निटी के लिए, लिबर्टी के लिए, उनके लिए संघर्ष करना पड़ा। हम इंडिया की बात करते हैं, दुनिया का तमाम कंट्री को देख लो, कहीं ना कहीं इंडिपेंडेंस के लिए उन्होंने लड़ाई करी ही है, संघर्ष हुआ है। अब उसके अंदर फंडामेंटल राइट्स भी आ जाते हैं। तो इस तरीके से लोगों ने संघर्ष करने के बाद आज़ादी और राइट्स प्राप्त करी है, यानी कि अधिकार उनको मिला है। लेकिन जो थॉमस Hobbes है, Hobbes क्या कहता है कि एक व्यक्ति को पूरी स्वतंत्रता होनी चाहिए, पूरी स्वतंत्रता होनी चाहिए। ये व्यक्ति को स्वतंत्रता यानी लिबर्टी देने के पक्ष में है। इसने क्या कहा कि एक राजा ऐसा होगा जो बिल्कुल निरंकुश होगा। निरंकुश का मतलब जो लोगों पे शासन कर रहा होगा और वो सारी शक्तियां उसके पास होगी। That means इसने सारी शक्तियां राजा को देकर एक राजा को पूरा डिक्टेटर बना दिया। तो पहली बात तो ये जो Hobbes की है, ये दोनों बात आपको ध्यान में रखते हुए टॉपिक को समझना है। पहली बात क्या मान के चलना है आपको, थॉमस Hobbes ने अपनी बुक लिवियाथन के अंदर दो विचार दिए, एक निरंकुश राजा का, निरंकुश राजा का मतलब जो डिक्टेटर हो या एब्सोल्यूटिज्म, that means कि पूरी पावर उसके पास है, अब वो जनता पे शासन कर रहा है। अब वो पूरी अगर अब कोई भी इंसान जब ज़्यादा पावरफुल हो जाता है तो जाहिर सी बात है कि डिक्टेटर वो बन ही जाता है। अब मुसोलिनी को देख लो, हिटलर को देख लो। इसी तरीके से Hobbes ने भी अपने राजा को और उस राजा को ये नाम देता है लिवियाथन, और इसकी बुक का नाम भी लिवियाथन है। और अब इसने बताया कि एक राजा जो निरंकुश शक्तियाँ उसके पास होगी, यानी कि एब्सोल्यूट पावर उसके पास होगी, अनलिमिटेड पावर। दूसरा क्या, Hobbes के जो सेंटर में है वो एक इंडिविजुअल पर्सन है, इंडिविजुअल एक व्यक्ति है। तो इसने इन दो बातों को ध्यान में रखते हुए अपने सारे थॉट्स दिए हैं। इसके बारे में मैक्सी, इसके बारे में मैक्सी क्या कहता है ये समझिए। देखिए मैक्सी का विचार यहाँ पे, मैक्सी ने कहा है कि निरंकुशतावादी होते हुए भी Hobbes आदि से लेकर यानी कि अपनी शुरुआत से लेकर एंड तक वो एक व्यक्तिवादी रहा। व्यक्तिवादी का मतलब क्या हुआ, एक इंसान धरती पे कैसे आया और स्टेट के अंदर कैसे रहने लग गया, वो कानून को फॉलो क्यों करता है, उसके अपनी क्या एग्जिस्टेंस है, क्या उसका अपना अस्तित्व है, ये सब बताया। बट ये सभी Hobbes ने एक व्यक्ति को सेंटर में मानकर ही बताया है। अब आपको ये समझना है कि मेन जो क्वेश्चन में पूछा गया है कि प्राकृतिक अवस्था क्या है, अभी तक जो मैंने आपको बताया ये जस्ट एक इंट्रोडक्शन है Hobbes और लिबरलिज्म के बारे में। लिबरलिज्म जस्ट एक ऐसी उदारवादी विचारधारा है जिसको वेस्टर्न कंट्री फॉलो करते हैं, अमेरिका, ब्रिटेन, फ्रांस, जो ये कहते हैं कि जहाँ पे डेमोक्रेसी हो, कैपिटलिज्म हो, स्टेट मिनिमम वर्क करे, प्राइवेट सेक्टर अपना काम खुद कर लेंगे, स्टेट को कोई भी इंटरफेयर नहीं करना चाहिए। तो जस्ट यही एक उदारवादी है। उदारवाद इक्वलिटी, लिबर्टी और जस्टिस की बात करते हैं, बट होता क्या है सच्चाई में ये अभी आपको समझ में आ जाएगा, बट ये बात इनकी करते हैं। क्लियर है यहाँ पे? जैसे आप सभी ने हिस्ट्री में पढ़ा होगा कोल्ड वार के बारे में, जिसके अंदर यूएसएसआर और यूएसए दोनों तरफ थे। यूएसए की जो आइडियोलॉजी थी वो लिबरलिज्म, कैपिटलिज्म की थी। वो चाहता दुनिया में सभी ये आइडियोलॉजी फॉलो करें, और इसकी जो आइडियोलॉजी थी वो सोशलिज्म की थी, जहाँ पे स्टेट कंट्रोल होता है सब कुछ, और लिबरलिज्म में स्टेट कंट्रोल ना होकर, पब्लिक सेक्टर ना होकर प्राइवेट सेक्टर होता है। बस आपको ये डिफरेंस पता होना चाहिए सोशलिज्म में और कैपिटलिज्म में। अब हम टॉपिक को यूँ समझते हैं, जो Hobbes की जो विचारधारा है अब वो यहाँ से स्टार्ट होती है। अब ये बताता है कि स्टेट का उदय कैसे हुआ है। स्टार्टिंग में धरती पे स्टेट, गवर्नमेंट, सोसाइटी ये कुछ भी नहीं थे, तो ये सब कहाँ से आए? अब आपको डोरेमोन के उस टाइम मशीन में बैठना है और उस टाइम पे चले जाना है जहाँ पे ना सोसाइटी थी, ना स्टेट, ना पॉलिटिक्स, ना गवर्नमेंट, ये कुछ भी नहीं थे। तो चलिए अब हम बैठते हैं और निकल पड़ते हैं ये समझने के लिए कि प्राकृतिक अवस्था की जो अवधारणा है, कंसेप्ट ऑफ नेचुरल स्टेट, ये क्या है। देखो Hobbes का कहना है कि life in the state of nature is solitary, poor, nasty, brutish and short. इसका मतलब क्या है, चलिए अब मैं आपको बताता हूँ कि कॉन्सेप्ट क्या है State of Nature का, या प्राकृतिक अवस्था की अवधारणा क्या है। प्राकृतिक अवस्था की अवधारणा एक ऐसी अवधारणा है जो कि Hobbes के द्वारा एक सोची गई है, जिसको हम कह सकते हैं कि Hobbes एक इमेजिनेशन करता है कि स्टेट के बनने से पहले की कंडीशन, एक ऐसी कंडीशन जिसको Hobbes ने State of Nature या प्राकृतिक अवस्था कहा है। यानी कि जब स्टेट नहीं था तो इंसान धरती पे रहता जो था, उसी कंडीशन को इसने State of Nature कहा है। और अब ये बताता है कि State of Nature या प्राकृतिक अवस्था में इंसान कैसे रहा करते थे, और उसके बाद जब लोगों को नीड हुई तो लोगों ने मिलकर स्टेट बनाया है। तो स्टेट के बनने से पहले की कंडीशन को Hobbes ने State of Nature या प्राकृतिक अवस्था कहा है। चलिए अब हम समझते हैं Hobbes ने क्या कहा है प्राकृतिक अवस्था के बारे में। Hobbes ये कहता है कि एक ऐसी कंडीशन, एक ऐसी प्राकृतिक अवस्था जहाँ पे ना ही कोई सोसाइटी होती है, ना ही कोई गवर्नमेंट होती है, लोग अपना काम खुद ही करते हैं, लोगों को ये भी नहीं पता कि क्या सही है क्या गलत है। जो शक्तिशाली है उसके पास रिसोर्सेज है, जो कमज़ोर है उसके पास कुछ भी नहीं है। लोगों का अपना खुद ठिकाना नहीं है, कोई भी आएगा मार के चला जाएगा, जिंदगी का कुछ पता नहीं है। आपको हमेशा आपकी जान की जो खतरा है वो हमेशा यहाँ पे बनी रहेगी, क्योंकि यहाँ पे जो शक्तिशाली है वो आपको कब दबा देगा पता भी नहीं चलेगा। इसलिए State of Nature एक ऐसी कंडीशन है जहाँ पे लोग नेचर से उतना ही लेते हैं जितना वो एक वक्त में खा सके। ना ही किसी को कोई लालच है, ना ही किसी को कोई अपनी फैमिली है, ना ही किसी के अपने कोई पेरेंट्स वगैरह है, ना कोई बाल बच्चा है, ना ही कोई सोसाइटी है, ना ही कोई ऐसी कोई संस्था है।
जो इन लोगों के बारे में बताए। ये बिल्कुल State of Nature की एक ऐसी कंडीशन है। आप सभी अपने आंखों को बंद करके जस्ट एक इमेजिन करो कि आप एक ऐसे कंडीशन में हो जिस कंडीशन में हम धरती पे जस्ट आए हैं और उस ऐसे कंडीशन में हम आपस में एक दूसरे को दूर दूर तक देख रहे हैं, कोई भी नहीं दिख रहा। उसी को इसने State of Nature की कंडीशन कहा है। I hope कि आप मेरी फीलिंग्स को समझ रहे होंगे मैं कहना क्या चाह रहा हूँ। यानी कि एक ऐसी कंडीशन जहाँ पे कोई भी नहीं है आपका माई बाप आपको ये बताने वाला कि क्या सही है क्या गलत है, ना कोई जस्टिस है, ना कोई इक्वलिटी है, ना कोई राइट्स है, कुछ भी नहीं है यहाँ पे आपको। यहाँ पे जिसकी लाठी उसकी भैंस वाला कंसेप्ट है, क्योंकि यहाँ पे जो शक्तिशाली है आपसे मार के छीन लेगा, कोई स्टेट तो है ही नहीं, कोई पुलिस तो है नहीं जो आपको बचाने आ जाएगी। तो एक दूसरे को जान से खतरा है, लोग जानवरों को मार के खा रहे हैं, लोग जो कर रहे हैं उनको ये भी नहीं पता कि वो सही कर रहे हैं या गलत कर रहे हैं, क्योंकि ना यहाँ पे स्टेट, ना गवर्नमेंट, ना राइट्स, कुछ का भी लोगों को बिल्कुल भी पता ही नहीं है। एक ये ऐसी कंडीशन है। तो इस कंडीशन में लोगों को डर बना रहता है, एक दूसरे का डर कि कब कोई उसको मार के ना चला जाए यहाँ पे। अब यहाँ पे इस चार्ट से समझना आप, लोगों को यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ डर बना हुआ है। किस चीज़ का? मरने का डर। किस चीज़ का? अपने दुश्मन का डर। कोई भी इंसान आएगा आपको मार के चला जाएगा। हिंसा का डर, वायलेंस हो सकता है, लोगों को डर रहता है, लोग यहाँ पे भूखे प्यासे अपने रिसोर्सेज के लिए भटकते रहते हैं। यहाँ पे कोई है नहीं आपको पेट भर जाएगा, आपकी फैमिली तो है नहीं, कोई परिवार तो है नहीं, जस्ट इमेजिनेशन करना है। तो इस कंडीशन में एक इंसान जानवरों के समान होता है। जानवर क्या करते हैं, भटकते रहते हैं, जहाँ पे खाना मिल गया रुक जाते हैं, खाते हैं, फिर दूसरी जगह निकल लेते हैं। कोई आपका एक फिक्स ठिकाना भी नहीं है, ऐसे ही खा रहे हो निकल रहे हो। इसी कंडीशन को State of Nature की कंडीशन Hobbes के द्वारा कहा गया है, जहाँ पे स्टेट गवर्नमेंट कुछ भी नहीं है। अब क्या कहता है Hobbes, प्राकृतिक अवस्था की अपनी कुछ विशेषताएं हैं। अभी तक जो मैंने आपको बताया State of Nature की कंडीशन, अब इसकी जो मेन बातें हैं उसको ही इसने फीचर्स या कैरेक्टरिस्टिक्स के रूप में बताया है। चलिए अब एक एक करके देखते हैं हम। पहला पॉइंट क्या है, सही और गलत की धारणा का ना होना। प्राकृतिक अवस्था में यानी कि State of Nature की कंडीशन में एक ऐसी कंडीशन है जहाँ पे लोग तो रह रहे हैं, जितना उनको खाना है प्राकृतिक अवस्था में जो जहाँ पे मिल जाए वो खा ले रहे हैं, चाहे वो जानवरों को मार के खूना खा जाए। अब उनको यही नहीं पता कि वो जो कर रहे हैं वो सही कर रहे हैं या वो गलत कर रहे हैं। जब उनको यही नहीं पता तो जो कर रहे हैं वो कर लें दो भाई। तो State of Nature की कंडीशन में अगर वो एक दूसरे को मार भी दे रहे हैं, मर्डर भी कर दे रहे हैं, तो भी उनको नहीं पता, ना झूठ का, ना सच का, ना स्टेट का, ना गवर्नमेंट का, ना लॉज, ना नियम, कुछ भी है ही नहीं उस कंडीशन में। कोई किसी का कुछ भी बिगाड़ सकता है, कोई कुछ भी कर सकता है, कोई किसी का कोई देखने वाला नहीं है, ना किसी को कोई रोकने टोकने वाला है, ये ध्यान रखना, ठीक है। तो सही और गलत का पता बिल्कुल भी नहीं है। सेकंड पॉइंट क्या है, न्याय की अनुपस्थिति। अब ऐसी कंडीशन में हम न्याय की कल्पना कैसे कर सकते हैं? क्योंकि जस्टिस या न्याय का मतलब क्या है, एक इंसान को उसका हक मिल जाना। यहाँ पे हक कौन देने वाला है भाई? कोई नहीं। आपका जो हक है, जो आपकी जो प्रॉपर्टी है, प्रॉपर्टी मान लो आपकी जो बॉडी है, आपका जो शरीर है, वही आपकी प्रॉपर्टी है।
आपकी प्रॉपर्टी को कब को नुकसान पहुंचा जाए, यानी कि कब कोई आपको मार कर चला जाए, आपको उस कंडीशन में ये भी नहीं पता, तो कैसे हम जस्टिस हमें मिलेगा, हम इसकी भी इमेजिनेशन कर सकते हैं वहाँ पे। तो State of Nature कंडीशन में जस्टिस भी नहीं है, सबसे बड़ी बात यही है, ठीक है। एंड असीमित स्वतंत्रता, एक इंसान को कोई रोकने टोकने वाला है नहीं, तेरे मेरे करने वाला कोई कॉन्सेप्ट यहाँ पे है नहीं, इसलिए एक इंसान बिल्कुल अनलिमिटेड उसके पास लिबर्टी है, एब्सोल्यूट लिबर्टी, बिल्कुल फ्रीडम है। अब जो मन में आए वो कर सकता है, कोई रोकने वाला नहीं है, ना स्टेट है, ना गवर्नमेंट है, ना पुलिस है। अब जब ये सब नहीं है तो एक इंसान की राइट्स के ऊपर धज्जियाँ उड़ेगी, उसको पता भी नहीं है कि राइट्स क्या होता है, बस उसको ये पता है कि मुझे उस इंसान से बचना है। अब उस इंसान से बचने के लिए वो इधर उधर भागता रहता है और उसको ये खतरा या उसको ये डर हमेशा बना रहता है कि कब कौन आके मुझे मार के चला जाए, क्योंकि यहाँ पे एक इंसान को पूरी स्वतंत्रता है, कुछ भी कर सकता है वो। फोर्थ पॉइंट क्या है? निरंतर तनाव। भाई जब एक दूसरे को जान का खतरा बना रहेगा तो तनाव, एंग्जाइटी बनी रहेगी, यहाँ पे स्ट्रगल होता ही रहता है। अराजकता, अराजकता का मतलब क्या होता है? आ का मतलब क्या होता है? नहीं। राज का मतलब क्या होता है? राज्य, यानी कि राज्य नहीं है यहाँ पे, अराजकता, ठीक है। अनार्की, क्या कहते हैं इसको? अनार्की, युद्ध की स्थिति बनी रहती है, कभी भी किसी भी कंडीशन में आगे कोई भी एक दूसरे को पेल के जा सकता है। यहाँ पे दो कंडीशन आपको याद रखना है इस वाले पॉइंट में। इंसान अपने आप की रक्षा करना जानता है, उसको ये पता है कि कोई उसको मारेगा तो दर्द होगा उसे, बस उसी दर्द से बचने के लिए वो सेल्फ प्रिजर्वेशन के लिए या आत्मरक्षा के लिए एक दूसरे जगह पे भागता रहता है, अपने आप को छुपाता रहता है, जो कमज़ोर है, क्योंकि शक्तिशाली कब आके मार के चला जाएगा पता नहीं चलेगा। इसलिए Hobbes कहता है ये युद्ध की अवस्था है, कब किस टाइम कोई झगड़ जाए या स्ट्रगल हो जाए या मतलब कि कॉन्फ्लिक्ट हो जाए, लोगों में ये पता ही नहीं चलता। तो ऐसी कंडीशन बनी हुई है इस टाइम। इमेजिन करो अगर अभी ऐसा हो जाए, हैं, आप अभी बैठे हो, कोई आके आपको पेल के चला जाए, कैसा लगेगा? सेम उसी कंडीशन में हो। नेक्स्ट पॉइंट क्या है? व्यक्तिगत संपत्ति की अनुपस्थिति, यानी कि एब्सेंस है पर्सनल प्रॉपर्टी की। देखो State of Nature कंडीशन के धन दौलत या सोने चांदी तो थे ही नहीं, इतने बहुत सारा पैसा हो, जो आपकी बॉडी है यही आपकी प्रॉपर्टी है। और इस कंडीशन में जो शक्तिशाली इंसान है, मान लो आपने दो वक्त के लिए कुछ अनाज बचा के रखा हुआ है या आम या कोई फल फ्रूट आपने बचा के रखा हुआ है, यही आपकी मेन प्रॉपर्टी है, और कोई आए आपकी रिसोर्सेज को छीन के लेके चला जाए, तो यहाँ पर जो शक्तिशाली है, जो पावरफुल है, सिर्फ उन्हीं का ही चलने वाला है। अब जो आज पावरफुल है ये इससे लेके छीन के लेके चले जाएंगे, कल कोई और पावरफुल हो जाएगा वो उससे छीन के लेके चले जाएंगे, तो सिर्फ यहाँ पे यही चलने वाला है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे आपकी जो प्रॉपर्टी है उसको रक्षा करने वाला, उसको सुरक्षा देने वाला, उसको डिफेंस देने वाला कोई भी नहीं है।
एक इंसान की अपनी जान की, एक इंसान की जो जान, एक इंसान की जो जीवन है, जो लाइफ है, वो भी दांव में लगी पड़ी है। ये है State of Nature या प्राकृतिक अवस्था की कंडीशन। नेक्स्ट पॉइंट क्या है? नागरिक नैतिकता की अनुपस्थिति, एब्सेंस ऑफ सिविल एथिक्स। देखो, एक इंसान नैतिकता कब करता है? जब उसको फंडामेंटल राइट्स मिलती है, फिर उसको फंडामेंटल ड्यूटीज़ यानी कि राइट्स मिलने के बदले में जो वो स्टेट को देता है, फंडामेंटल ड्यूटीज़ देता है वो। State of Nature की कंडीशन में स्टेट तो है ही नहीं, तो स्टेट के ना होने के वजह से अब ये पालन कौन करवाएगा, कौन बताएगा लोगों को कि नैतिकता क्या है? उनको तो यही नहीं पता कि भाई वो किसी को मार रहे हैं, क्या वो सही कर रहे हैं गलत कर रहे हैं। लोगों को मोरालिटी या नैतिकता का राह दिखाने वाला भी कोई नहीं है, क्योंकि यहाँ पे स्टेटलेस, स्टेट है ही नहीं, राज्य है ही नहीं। नेक्स्ट पॉइंट क्या है? जीवन की असुरक्षा, इनसिक्योरिटी ऑफ लाइफ। आज आप जिंदा हो, कल टपक जाओगे, कुछ पता नहीं है कब कौन मार के चला जाए भाई। State of Nature की कंडीशन का मतलब क्या हुआ? नेचर के अकॉर्डिंग या नेचर पे डिपेंड होकर जीना बस। लेकिन कुछ ही समय बाद पॉपुलेशन बढ़ते चली गई, लोगों को डर हुआ, भाई अब ऐसे कैसे चलेगा। तो सभी लोगों ने मिलकर सोचा भाई अब क्या करें, कुछ तो करना ही पड़ेगा। क्यों? क्योंकि प्राकृतिक अवस्था, State of Nature की कंडीशन में हमने देखा कि एक दूसरे से लोग डरते हैं, डर का माहौल है, और इस फियर के वजह से लोगों को ये लगता है कि उनका जो जीवन है वो खतरे में है। तो ऐसा कोई हो जो हमें इन सबसे बचाए, जो हमें सुरक्षा दे, जो हमें राइट्स दे। राइट्स का मतलब जो हमारे पास अधिकार हो, जैसे कि जीवन का अधिकार, हमारे पास जीने का अधिकार होना चाहिए, हमारे पास स्वतंत्रता हो, हमारे पास समानता हो। जब हमारे पास ऐसे अधिकार होंगे तभी तो हम जी पाएंगे। तो अब लोग क्या करते हैं, लोग आपस में बात करते हैं, उनके अंदर बुद्धि आती है, क्योंकि जब एक इंसान में डर होता है ना तो बहुत कुछ करवा देता है। जैसे आपके अंदर भी एग्जाम्स का डर है तभी तो ये वीडियो देख रहे हो, तो ऐसे ही लोगों के अंदर भी एक डर पैदा हुआ जीवन जीने का, भाई कब कौन मार के ना चले जाए। इसलिए लोग अब इकट्ठा हुए एक जगह पे। अब उनको ये लगा कि क्यों ना हम सभी लोग मिलकर एक ऐसे इंसान को अपनी सारी शक्तियाँ सौंप दे, अपनी सहमति दे दे कि भाई देख हम सब ने मिलकर तेरे को चुना है, तो इसीलिए हम तेरे को ये पावर देते हैं या तेरे को ये सॉवरेनिटी देते हैं। इन सारे लोगों ने, मान लो ये पब्लिक जनता है, State of Nature की कंडीशन वाली जनता है ये, और इन सभी लोगों ने अपने में से ही किसी एक इंसान को बोला कि भाई देख हम तेरे को पावर दे रहे हैं, अपनी सहमति दे रहे हैं, और तू अब हम पे शासन करेगा। इस कंडीशन में क्या होगा, इस इंसान के बीच में और ये आपस में लोगों के बीच में एक होगा एग्रीमेंट, एक होगा समझौता। समझौता क्या होगा कि भाई ये इंसान इन लोगों को डिफेंस देगा, सुरक्षा देगा, क्योंकि State of Nature की कंडीशन में डिफेंस है ही नहीं, लोगों को अपनी जान की भी खतरा है। अब यही एक इंसान जो है वो बनता है राजा, और राजा ही होता है राज्य। अब चलिए इस पूरे प्रोसीजर को समझाता है Hobbes अपने इस चार्ट के थ्रू। जब लोगों को खतरा लगा कि भाई यहाँ पे एक दूसरे की जान की खतरा है, कब कौन एक दूसरे को मार दे है, सब एक दूसरे के जान के पीछे पड़े हुए हैं, ना कोई रोकने वाला ना कोई टोकने वाला है। ये है हमारी State of Nature की कंडीशन। अब मैं आपको जो समझाने जा रहा हूँ इसको थोड़ा सही से समझना। जब पीपल यानी कि जब लोगों को जब डर सताने लग गया, अपनी सहमति सौंप दी, क्योंकि सभी लोगों ने मिलकर सहमति इस इंसान को सौंप दी है। अब यही इंसान मिलकर सभी लोगों पे शासन करेगा और जो ये कहेगा लोग इसको मानेंगे भी। क्यों? क्योंकि ये शासन कर रहा है, इसका मतलब लोग खुद शासन कर रहे हैं, क्योंकि लोगों ने ही मिलकर इसको बोला है शासन करने के लिए, यानी कि लोगों ने अपनी सहमति दी है, लोगों ने अपनी सहमति दी है इसको। अब एक इंसान शासन कर रहा है, that means एक राज्य शासन कर रहा है, क्योंकि एक स्टेट जो है वो तो इनविजिबल है, आप स्टेट को छू सकते हो, हैं? हाँ, आप मोदी को छू सकते हो, जैसे मोदी शासन कर रहा है, आप केजरीवाल को छू सकते हो, यानी कि एक स्टेट को चलाने वाला एक राजा ही तो होता है, और इसी राजा को इस एग्रीमेंट के तहत बनाया गया है, जिसको सामाजिक समझौता सिद्धांत कहा जाता है। I hope आपको ये समझ में आ गया होगा। सामाजिक समझौता मतलब क्या हो गया कि समाज यानी कि जो लोग रहते हैं एक स्थान पे, उन लोगों ने मिलकर एक ऐसे इंसान को अपनी सारी पावर सौंप दी कि भाई अब तो हम पे शासन करेगा, हमें तो डिफेंस देगा, और अब जो डर था State of Nature की कंडीशन की, अब तू हमें उनसे बाहर निकालेगा। जैसे कि युद्ध की कंडीशन हमेशा बनी रहती थी वहाँ पे, ना खाने को ना पीने को, जान का खतरा अलग बना रहता था। तो इसी डर से निकालने के लिए इन्हीं लोगों ने मिलकर क्या बनाया, स्टेट बनाया। यानी कि लोगों ने एक ऐसे इंसान से एग्रीमेंट करी, समझौता कर लिया, अब ये इंसान इनको सुरक्षा देंगे। ये लोग मिलकर जिन्होंने सहमति दी यानी जिन्होंने समझौता किया, ये लोग कहलाए समाज यानी कि सोसाइटी। और जिनको इन्होंने अपनी सहमति दी वो क्या कहलाया, वो कहलाया राज्य या सरकार या राजा। तो इस तरीके से राज्य का उदय हुआ, यानी कि लोगों के बीच में और राज्य के बीच में एक समझौता होता है, और इस समझौता को सामाजिक समझौता या Social Contract कहा जाता है। और इस समझौते के बदले में राज्य के द्वारा जो लोगों के राइट्स हैं वो प्रोटेक्ट किए जाएंगे, वो सुरक्षित किए जाएंगे।
अब इस तरीके से जैसे कि डिफेंस दिया जाएगा, राइट्स में इक्वलिटी, लिबर्टी, जस्टिस, अब इन चीज़ों का ध्यान रखा जाएगा। लोगों को अपनी जान का खतरा नहीं होगा, अब वो अपनी ज़िंदगी बिना टेंशन के जी सकते हैं। क्यों? क्योंकि अब सरकार, अब राज्य आ गई है, सोवरेनिटी आ गया है, अब शक्ति, पावर स्टेट के पास। जब कोई ऐसा करेगा तो उसको सजा दिया जाएगा, कानून का शासन है, रूल ऑफ लॉ आ गया अब यहाँ पे इस कंडीशन में। लेकिन जब लोगों ने अपनी सहमति या लोगों ने अपनी पावर इस इंसान को दे दी है, तो इसी के बदले में वो सरकार या राज्य, स्टेट या गवर्नमेंट क्या कर रहे हैं, इनका प्रोटेक्ट कर रहा है, यानी कि इनके राइट्स को प्रोटेक्ट कर रहे हैं। लेकिन कुछ भी हो सकता है, क्योंकि जनता ने तो पावर दे दिया है इनको, अब ये उनका मिसयूज करने लग जाए, दुरुपयोग करने लग जाएंगे, तो इस कंडीशन में लोगों को ये राइट होगा या नहीं होगा कि इस गवर्नमेंट को वो फिर से रिप्लेस कर दे या हटा दे, विद्रोह करके, होगा या नहीं होगा। ये पूरी कंडीशन बताने के बाद Hobbes ने एक बात कह दी एंड में, जिसके वजह से Hobbes को क्रिटिसाइज किया जाता है और लिबरलिज्म का फादर इसको ना कहकर जॉन लॉक को कहा जाता है। चलिए अब मैं बताता हूँ, यहाँ तक पूरी बात Hobbes ने बता दी। बस जब ये बात बताने की आई कि जब लोगों की पावर को स्टेट या गवर्नमेंट के द्वारा जिसको पावर दिया है लोगों ने, Social Contract किया है डिफेंस देने के लिए, अगर मिसयूज कर दिया, तो Hobbes ने कहा कि नहीं, जब जनता ने अपनी सारी पावर एक राजा या स्टेट को दे ही दी है, तो अब लोगों को यह अधिकार नहीं होगा कि वो इनको हटा दे। तो इस तरीके से Hobbes ने लोगों को ये अधिकार ना देकर कि वो विद्रोह कर सकते हैं या आंदोलन कर सकते हैं, ये अधिकार ना देकर इसने बिल्कुल ही क्या कर दिया, डिक्टेटर स्थापित कर दिया। डिक्टेटर मतलब निरंकुश राजा, यानी कि तानाशाही सरकार। इसी वजह से Hobbes को क्रिटिसाइज किया जाता है। लेकिन समझौता सिद्धांत अपने आप में इसलिए इंपॉर्टेंट है, ये इसने बता दिया कि किस तरीके से यहाँ पे लोगों ने एग्रीमेंट किया, समझौता किया और इनका राज्य का उदय हुआ। और इस तरीके से अब State of Nature की कंडीशन से निकल कर लोग और सरकार यानी कि सोसाइटी और स्टेट यानी कि गवर्नमेंट और सोसाइटी ये बनती है। और ये था हमारा पूरा State of Nature की कंडीशन। और State of Nature की कंडीशन से बाहर निकलने के बाद की कंडीशन आती है स्टेट की कंडीशन। अब धीरे धीरे करके इसी कंडीशन के बाद क्या हुए, पूरी दुनिया के अंदर स्टेट बन गए। तो स्टेट कैसे बना है, Social Contract के द्वारा स्टेट बना है। लोगों ने मिलकर एक ऐसे इंसान के साथ समझौता किया जिन्होंने ये गारंटी दी कि हम तुम्हारी रक्षा करेंगे। वही इंसान राजा और राज्य कहलाया, जिन्होंने सहमति दी है वो सोसाइटी कहलाई, यानी कि आम लोगों ने मिलकर सोसाइटी के अंदर अपने अधिकार दिए। Hobbes के द्वारा नाम दिया गया राजा लेवियाथन, जो लोगों पे शासन करेगा। दिखने में इतना खूंखार लग रहा है, ये क्या ही इसको हटा पाएंगे लोग भाई। तो जब कंपैरिजन की बात आती है Hobbes और लॉक के अंदर, तो यही कंपैरिजन आपको बताना है। जैसे कि Hobbes ने सारी बातें बताई, State of Nature की कंडीशन बताया, यही State of Nature की कंडीशन लोक ने ही बताया, सेम बातें बताई है। Hobbes में और लोक में यही मेन डिफरेंस है कि Hobbes ने रिप्लेस करने का अधिकार नहीं दिया। जब लोगों ने अपनी सहमति से सत्ता सौंप दी है तो अब वो राजा चाहे जो भी करे आपको उसको एक्सेप्ट करना चाहिए, क्योंकि आपके जगह पे ही वो शासन कर रहा है, क्योंकि आपने ही सहमति दी है। तो अब वो जो कर रहा है वो सही कर रहा है, वो गलत थोड़ी कर रहा होगा। Hobbes ने ये कहकर मामला बिगाड़ दिया। इसलिए लिबरलिज्म या उदारवाद का कॉन्सेप्ट सबसे पहले Hobbes लेकर आया, लेकिन फादर जॉन लॉक बन गया। कौन बन गया? जॉन लॉक बन गया। क्यों? क्योंकि इसने ये कह दिया कि अगर जनता की बात नहीं मानेगी गवर्नमेंट या स्टेट, क्योंकि Social Contract हुआ है, लोगों ने सहमति दी है, अगर नहीं बात मानेगी या लोगों की जो लिबर्टी है या लाइफ है या प्रॉपर्टी है जो अगर उसको सेव नहीं कर सकती, तो लोगों को यह अधिकार होगा कि वो उस राज्य या उस गवर्नमेंट को रिप्लेस करके, आंदोलन करके, विद्रोह करके पहले उसको हटा दे, फिर नए गवर्नमेंट वहाँ पे बना दे, लोगों को ये राइट्स होगा। इस तरीके से State of Nature की कंडीशन हमारी ये थी और अब जाके राज्य का उदय हो गया। I hope आपको कंपैरिजन जो था वो समझ में आ गया होगा। चलिए अब हम Hobbes की आलोचना करते हैं। देखिए, मानव स्वभाव का एक पक्षीय दृष्टिकोण इसने बताया है, इस बात पे इसकी आलोचना की जाती है। इसने वन साइड अपना व्यूज दिया है। Hobbes ने क्या कहा कि State of Nature की कंडीशन में लोग क्या थे, एक दूसरे को मारने काटने में तुले हुए थे, कब लोगों को मार दिया जाए पता भी नहीं चलता, मतलब कि बिल्कुल ही युद्ध की कंडीशन थी, बिल्कुल ही ऐसा कंडीशन उसने दे दिया जैसे इंसानों में प्रेम नाम की चीज़ ही नहीं थी, दया नाम की चीज़ ही नहीं थी। एक इंसान को इसने इस तरीके से प्रेजेंट किया है कि वो धरती पर पैदा ही दूसरे को मारने के लिए हुआ है, बिल्कुल क्रूर है, कब किसी की हत्या कर दें। इस वजह से इसकी आलोचना की जाती है, जोन्स ने भी की है। State of Nature की कंडीशन में जो इसने ह्यूमन बिहेवियर बताया है वो उसका पूरा विवरण नहीं है दोस्त। इसने इस तरीके से ह्यूमन बिहेवियर को सिर्फ एक ही साइड से बताया, बाकी जो उसका अदर साइड है, जो उसका पॉजिटिव साइड है, उसने वो नहीं बताया। इसी वजह से Hobbes को क्रिटिसाइज़ किया जाता है। इसने एक राजा को निरंकुश बना दिया, बिल्कुल एब्सोल्यूट पावर दे दिया। क्यों? क्योंकि जनता ने जब पावर दे दी है, अपनी सहमति दे दी है, तो अब चाहे राजा जो भी बोले जो भी कहे, अब उसकी आदेश को भगवान का या गॉड का आदेश मानकर लोगों को पालन करना चाहिए। बट ऐसे तो यार डिक्टेटर आ जाएगा फिर से यार, है लोग तो उदारवाद के अंदर आज़ाद होने आए हैं, बट Hobbes के द्वारा उनको तो फिर से डिक्टेटर बनाया जा रहा है। तो इसी वजह से इस निरंकुश या एब्सोल्यूट पावर की वजह से Hobbes को क्रिटिसाइज़ किया जाता है। निष्कर्ष के रूप में कहा जा सकता है वेपर के अनुसार कि Hobbes असाधारण रूप से एक सुसंगत विचारक है। Hobbes के विचारों ने अनेक देशों में क्रांतियों तथा फ्रेंच क्रांति को प्रभावित किया है। क्योंकि जब हम फ्रेंच रेवोल्यूशन में देखते हैं तो लोगों ने भी इक्वालिटी के लिए, अपनी लिबर्टी के लिए, फ्रेटर्निटी के लिए भी काफ़ी स्ट्रगल कर रहे थे वो। तो इसके थॉट्स ने लोगों के अंदर चिंगारी से लगा दी और लोगों ने बढ़ चढ़ कर फ्रेंच रेवोल्यूशन में हिस्सा लिया और वो सक्सेस भी हुए। तो आने वाले टाइम में जो Hobbes की जो विचारधारा है, जो थॉट्स है, कई फिलोसफर ने इसको फॉलो भी किया है।
एंड मैक्सी के अनुसार राज दर्शन पे काफ़ी इसका प्रभाव पड़ा है, यानी कि पॉलिटिक्स पे काफ़ी प्रभाव पड़ा है इसका। मार्क्स और बेंथम ने भी Hobbes को यहाँ पे अपनाया है आगे चलकर। एंड धर्मनिरपेक्षता का जो कॉन्सेप्ट है वो Hobbes ने काफ़ी प्रमोट किया था, इसी को आगे चल के और भी थिंकर्स या फिलोसफर के द्वारा भी प्रमोट किया गया है। तो इस तरीके से हम कह सकते हैं कि Hobbes अपने आप में स्टेट के ऊपर जो इसने कॉन्सेप्ट दिया है, इंसान का जो इसने बिहेवियर बताया है, वन साइडेड हो, बट इसने जो बताया है वो लोगों ने इसको एक्सेप्ट भी किया है। और स्टेट के ऊपर जो इसका विचार है, कैसे स्टेट का उदय हुआ है, मॉडर्न टाइम में स्टेट के ऊपर पॉलिटिक्स या गवर्नमेंट के ऊपर बात करके इसने पॉलिटिक्स में एक नया सब्जेक्ट छेड़ दिया, इसी वजह से Hobbes का इंपॉर्टेंस भी बढ़ा। तो Hobbes के बाद अब जो नया बंदा आएगा वो है जॉन लॉक। बट ध्यान रखना है, Hobbes के द्वारा सबसे पहले लिबरलिज्म यानी कि उदारवाद का कॉन्सेप्ट दिया गया है, लेकिन इसके बावजूद भी जो उदारवाद का जो पिता कहा जाता है, जो फादर कहा जाता है, वो जॉन लॉक को कहा जाता है। I hope आपको ये टॉपिक समझ में आ गया होगा। चलिए अब हम बात करते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा, Hobbes के सामाजिक अनुबंध के सिद्धांत की व्याख्या कीजिए। Explain the theory of social contract of Hobbes. आपको अभी मैंने समझाया कि किस तरीके से State of Nature की कंडीशन से, क्योंकि वहाँ पे मौत का डर इंसान को हमेशा बना रहता था, उससे निकलने के लिए इंसानों ने यानी कि सभी लोगों ने मिलकर एक समझौता किया और उस इंसान को अपनी शक्ति सौंप दी जो उन पर राज करेगा और जो उनकी राइट्स को प्रोटेक्ट करेगा। अगर ये मिसयूज करता है तो Hobbes ने रिप्लेस करने का राइट्स लोगों को नहीं दिया, इस वजह से Hobbes को क्रिटिसाइज भी किया गया। तो क्वेश्चन में आपसे पूछा ही गया है कि Social Contract बताना है आपको, सामाजिक समझौता सिद्धांत बताना है, और ये चीज़ इंट्रोडक्शन के रूप में मैंने आपको अभी लास्ट क्वेश्चन में समझा ही दिया है कि लोगों ने किस तरीके से बाहर निकलने के लिए क्या किया, Social Contract किया। इस क्वेश्चन के अंदर आपको पूरा प्रोसीजर बताना है कि ये कॉन्ट्रैक्ट हुआ कैसे, रातों रात तो हो नहीं जाएगा ये कॉन्ट्रैक्ट, इसीलिए Hobbes ने एक एक करके क्या बताया पहले ये समझाना आपको। तो समझौता आखिर हुआ कैसे, इसका पूरा प्रोसीजर आपको समझाना होगा आंसर के अंदर। तो सबसे पहले आपको ये बताना है कि Hobbes के द्वारा मानव स्वभाव की व्याख्या की गई है, जिसके अंदर वो बताता है कि एक Human Nature कैसा होता है। Human Nature क्या होता है, एक इंसान अपने आप को सुरक्षित रखना चाहता है दूसरों से, तो एक इंसान अपने आप को प्रोटेक्टिव या एक इंसान डिफेंस के लिए दूसरों से अपने आप को हमेशा बचाना चाहता है ताकि कोई उस पर अटैक ना कर दे, क्योंकि एक इंसान State of Nature की कंडीशन में एक दूसरे के प्रॉपर्टी पे अटैक करके या उनके रिसोर्सेज को छीन कर ले लिया करते थे, क्योंकि यहाँ पे स्टेट या गवर्नमेंट या पॉलिटिक्स या पुलिस नाम की कोई चीज़ थी नहीं, ना सोसाइटी वगैरह कोई तो कुछ तो था नहीं। इसीलिए मानव स्वभाव की व्याख्या उसने इसी अंदाज में करी है कि एक इंसान कैसा होता है, लड़ाकू होता है, झगड़ालू होता है, चोर कपटी होता है। तो Hobbes इस कंडीशन में लोगों की व्याख्या करता है। और इसी प्राकृतिक अवस्था के अंदर, State of Nature की कंडीशन के अंदर लोगों को डर था और इसी डर से लोगों ने बाहर निकलने के लिए क्या किया, Social Contract किया, यानी कि सामाजिक समझौता किया। अब इसका पूरा प्रोसीजर Hobbes के द्वारा समझाया जाता है कि लोग पहले एक जगह पे इकट्ठे होते हैं, उसके बाद आपस में मिलकर सभी लोग एक लाइन कहते हैं। यही इसका प्रोसीजर होता है। क्या कहता है कि मैं, ये सेम लाइन Hobbes बताता है अपनी बुक लेवियाथन के अंदर लोग कहते हैं कि मैं अपने ऊपर अपना शासन करने का अधिकार इस मनुष्य को देता हूँ। किस मनुष्य को देता हूँ? इस मनुष्य को। Hobbes के द्वारा इसको राजा बनाया गया, इसको ही लेवियाथन कहा है उसने, ठीक है। तो लोगों ने कहा मैं अपने ऊपर अपना शासन करने का अधिकार इस मनुष्य, इस मनुष्य को ही राजा बनाया गया, ठीक है। ये शासन करेगा लोगों पे। जस्ट ये इमेजिनेशन है। Hobbes के द्वारा ये कहा जा रहा है कि लोग निकलने के लिए ये ऐसा बोलकर लोग निकल जाएंगे State of Nature कंडीशन से और कॉन्ट्रैक्ट कर कर एक राजा बनाएंगे और यही राजा मिलकर क्या करेंगे, ये लोगों पे शासन करेंगे। क्लियर है यहाँ पे? ये आपको समझ में आ गया कि इसका प्रोसीजर क्या होगा कि लोग मिलकर अपनी सहमति से अपने ऊपर इस इंसान को बैठा लेंगे। अब ये क्या करेगा, डर दिखाकर, शक्ति दिखाकर पावर का यूज करेगा, लोगों को प्रोटेक्ट करेगा। तो यही था Hobbes के द्वारा Social Contract की थ्योरी। अब क्या होगा, स्टेट का उदय होगा। अब क्या होगा, राज्य का उदय होगा। इस तरीके से क्या हुआ, State of Nature की कंडीशन से निकलने के बाद Social Contract हुआ और Social Contract जैसे ही होता है स्टेट का राइज होता है और अलग अलग देशों के अंदर लोग बस गए। तो इस तरीके से राज्य का उदय हुआ, जिसको हम राज्य कहते हैं। यूनान या यूरोपियन कंट्रीज के अंदर उनको नगर कहा जाता है। क्यों? क्योंकि लैटिन भाषा में उसको नगर कहते हैं और जिसको हम स्टेट कहते हैं। तो स्टेट कह लो या नगर कह लो, बोथ आर सेम. एक कॉन्ट्रैक्ट के आउटकम से स्टेट निकल कर आया है और इस कॉन्ट्रैक्ट को तोड़ने का अधिकार खुद जनता के पास भी नहीं है, जबकि जनता ने ही उस राजा को बनाया है। और Hobbes कहता है कि जनता को भी अधिकार नहीं है, किसी को भी राइट नहीं है कि अब वो इस कॉन्ट्रैक्ट को तोड़ दे। इसलिए Hobbes ने अपने उस लेवियाथन राजा को बिल्कुल डिक्टेटर बना डाला और ये सारी बात वो अपनी बुक लेवियाथन में बताता है। लोगों के द्वारा जो सहमति दी गई है, अब इस राजा का जो मेन काम है वो क्या है, आंतरिक और बाहरी सुरक्षा बना के रखना। उस फिक्स टेरिटरी के अंदर जिसके अंदर लोग रह रहे हैं, जिसको राज्य कहा गया, जिसको स्टेट कहा जा रहा है, जिसके अंदर लोग रह रहे हैं, उन लोगों को अपने लोगों से सुरक्षा देना, ताकि भाई आपस में लोग आपस में ना लड़ सके, कोई एक दूसरे की जान का खतरा ना बन सके, क्योंकि State of Nature कंडीशन लोग ये चीज़ देख कर आए हैं, अब उनको वापस उस चीज़ का एहसास ना हो, लोगों को सुरक्षा देना। आंतरिक और बाहरी, यानी कि कोई दूसरा स्टेट वाला भी इन पर अटैक ना कर दे, तो इंटरनल और एक्सटर्नल डिफेंस प्रोवाइड करेगा ये राजा अपने उन लोगों को जिनके साथ एग्रीमेंट करके ये राजा बना है। निरंकुश राजतंत्र की स्थापना कर देता है यहाँ पे Hobbes, क्योंकि Hobbes कहता है कि अब कॉन्ट्रैक्ट लोग तोड़ नहीं सकते और लोगों को इसकी बात माननी होगी, क्योंकि ये जो भी आदेश देगा ये लोगों को पालन करना होगा। अब वो चाहे आदेश कुछ भी हो, क्योंकि लोगों ने ही इसको बनाया है, तो ये जो भी कह रहा है ये सही कह रहा है यहाँ पे, ठीक है। तो इस तरीके से Hobbes और लॉक में क्या डिफरेंस है ये आपको मैंने बता दिया। लॉक ने राजा को रिप्लेस करने का राइट देकर खुद लिबरलिज्म या उदारवाद का फादर बन गया। इस तरीके से जो स्टेट का नेचर है, अब यहाँ पे Hobbes समझाता है। क्या कहता है कि व्यवस्थित तथा सभ्य समाज की स्थापना हो जाती है, अनसिविलाइज्ड की कंडीशन से निकलकर सिविलाइज्ड बन जाते हैं, जैसे स्टेट यानी राजा बन जाता है। सेकंड पॉइंट में क्या कहता है Hobbes कि जब इंसान State of Nature की कंडीशन में जी रहा होता है तो उसके पास कुछ अधिकार होते हैं जो प्रकृति के द्वारा मिलते हैं। जैसे भाई प्रकृति उनको खाने के लिए तो कुछ देती ही है, तो वो खाना पीना तो कुछ खाते ही हैं, कहीं ना कहीं छुप कर डर कर तो जी ही रहे होते हैं कैसे भी करके। तो जो प्राकृतिक अधिकार उनके होते हैं उन अधिकारों को वो छोड़कर वो निरंकुश प्रभु, प्रभु मतलब यही राजा, इनकी सत्ता को स्वीकार कर लेते हैं। Hobbes ने कहा कि अब यही लोग इस सत्ता को, अब इस राजा को एक्सेप्ट करेंगे, क्योंकि लोगों ने इसके साथ अब एग्रीमेंट कर ली है। अब करता धरता सब कुछ ये राजा ही है। यानी कि Hobbes के द्वारा राजतंत्र की स्थापना की गई, मोनार्की सिस्टम बनाया गया, क्योंकि इसने एक ही इंसान को सत्ता सौंपकर तानाशाही व्यवस्था एक स्थापित करने की बात कही, जिसकी वजह से Hobbes को क्रिटिसाइज भी किया जाता है। Hobbes के द्वारा क्या कहा गया कि लोगों को एकमात्र कार्य संप्रभु, संप्रभु मतलब वही राजा, इसका लेवियाथन, Hobbes का लेवियाथन, आदेशों का पालन करना होगा। मेन काम है ये लोगों का, जनता का काम। अब यहाँ पे Hobbes का कहता है कि समझौते के द्वारा अनेक इच्छाओं के स्थान पर एक इच्छा का निर्माण होता है। संप्रभु के आदेश ही कानून होते हैं, यानी कि जो ये राजा देगा आदेश, मान लो वही कानून है, क्योंकि इससे ऊपर कोई है नहीं। लोगों ने मिलकर राजा को ही सत्ता दी है, पावर दी है, तो अब जो राजा कहेगा वो लोगों को मानना है भाई, क्योंकि उसके द्वारा जो कही गई बात है वही कानून है, उसका प्रत्येक कार्य सही है, न्यायपूर्ण है। अब वो जो भी करता है वो जस्टिफाई है, लोग पूछ नहीं सकते भाई ऐसा क्यों कर रहा है। तो ये कहकर Hobbes ने कहीं ना कहीं डिक्टेटरशिप बना दिया अपने इस राजा को। ये राजा सर्वशक्तिमान है, इससे ऊपर कोई है ही नहीं, अब जो भी कहने जा रहा है जनता को उसको मानना ही होगा। अब Hobbes के द्वारा जो सामाजिक समझौता सिद्धांत दिया गया है, अब उसकी आपको कुछ विशेषताएं बतानी है, यानी कि मेन जो उसकी कैरेक्टरिस्टिक्स है, चलिए हम पहले ये समझ लेते हैं। फर्स्ट पॉइंट क्या है, समझौता सामाजिक और राजनीतिक दोनों है, क्योंकि इस समझौते के द्वारा सोसाइटी भी बनती है और स्टेट भी बनता है, क्योंकि State of Nature की कंडीशन में कोई सोसाइटी नाम की चीज़ थी ही नहीं, इसलिए State of Nature की कंडीशन से बाहर निकलकर लोग पहले सोसाइटी बनाते हैं, यानी कि आपस में लोग पहले मिलते हैं, then state बनाते हैं। सेकंड पॉइंट क्या है, अल्पमत को विद्रोह का अधिकार नहीं है। अब मान लो कि सभी लोगों ने सहमति दे दी, अब कुछ लोग ऐसे भी तो होंगे जो बोलेंगे नहीं हम सहमति नहीं दे रहे, तो ऐसे में वो दे या मत दे, राजा बनेगा ही, और ऐसे लोग विद्रोह नहीं कर सकते, यानी अपनी आवाज़ नहीं उठा सकते, अपनी आवाज़ बुलंद नहीं कर सकते। अल्पमत को, यानी कि जो लोग ऐसा कहे कि हम नहीं चाहते इसको राजा बनाने, तो इनकी बातें नहीं सुनी जाएगी। ऐसे लोगों को अपनी आवाज़ या विद्रोह करने का अधिकार बिल्कुल भी नहीं होगा, रिवोल्ट नहीं कर सकते जो माइनॉरिटीज़ होंगे। थर्ड पॉइंट में क्या कहता है ये Hobbes, समझौते का कोई उल्लंघन नहीं कर सकता, कोई भी ये कॉन्ट्रैक्ट नहीं तोड़ सकता। वही लोग जिन्होंने समझौता किया है, जिन्होंने एग्रीमेंट किया है, ये कॉन्ट्रैक्ट किया है, इनके पास भी अब वो राइट नहीं होगा।
फोर्थ पॉइंट क्या है? संप्रभु समझौते का भागीदार नहीं, यानी कि ये जो राजा है ये इस समझौते का हिस्सा नहीं है, जनता ने ही समझौता किया है आपस में मिलकर, इसलिए अब ये जो समझौता है ये लोगों पे ही लागू होता है। तो राजा जो कहेगा वो सभी प्रजा को मानना होगा। अब ऐसा नहीं लग रहा है इसको देखने के बाद भाई कि लोग फंस गए, अब उनको लग रहा होगा यार कि State of Nature के कंडीशन में बाहर निकल कर आए थे हम, ऐसा जीने के लिए आए थे जैसा Hobbes बता रहा है, जस्ट एक इमेजिनेशन है, बट फिर भी Hobbes ने जनता को और फंसा दिया बीच में लाकर। अब वो तो सोच रहे हो कि यार ठीक था यार उसी कंडीशन में कम से कम डर के भाग तो कहीं जाते थे, अब इस कंडीशन में आके जहाँ पे लोगों को अधिकार ही नहीं है, है? अब चलिए फिफ्थ पॉइंट को देखते हैं हम। समझौता चिरस्थायी है, यानी कि जो समझौता जो कॉन्ट्रैक्ट हुआ है ये हमेशा के लिए हुआ है, अब ये कभी ख़त्म नहीं हो सकता, ठीक है, ये Hobbes कह रहा है ये, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट क्या है? समझौते का उद्देश्य। समझौते का उद्देश्य क्या है? एक स्टेट बनाना और लोगों की जो फियर है उसको ख़त्म करना, जिससे एक राजा बनेगा और यही राजा लोगों पे शासन करेगा, जो लोगों को डिफेंस देगा, State of Nature कंडीशन का जो डर था उसको ख़त्म करेगा। बट Hobbes के द्वारा ये कह दिया गया कि ये डर को ख़त्म करेगा, जब इसने लोगों को अधिकार ही नहीं दिया रिवोल्ट करने का भी जो माइनॉरिटीज़ में है और रिप्लेस करने का भी, तो लोग तो डर में भी रह सकते हैं भाई, इसलिए Hobbes को क्रिटिसाइज़ किया जाता है। कानून संप्रभु का आदेश है, that means जो कानून है वो संप्रभु यानी कि इस राजा का आदेश है, जो भी ये किंग कहेगा ये कानून बन जाएगा। नेक्स्ट पॉइंट क्या है? व्यक्तिगत समझौता। ये एक इंडिविजुअल, एक एक इंसान ने समझौता दिया है, यानी कि एक एक इंसान ने अपनी सहमति दी है इस राजा को बनाने के लिए, इसलिए एक एक इंसान का इसके अंदर इन्वॉल्वमेंट है। ऐसा कोई इंसान आके कह नहीं सकता भाई कि नहीं मैंने तो नहीं कहा, सबके इन्वॉल्वमेंट है। Hobbes लोगों को फंसा दे रहा है यहाँ पे। चलिए अब Hobbes की हम आलोचना करते हैं। सबसे पहले तो आलोचना यही है कि इसने निरंकुश राजतंत्र, इसने एब्सोल्यूट मोनार्की को स्टेब्लिश कर दिया है। लोगों ने समझौता किया, एक राजा बनाया उस पर शासन करने के लिए। अगर ये राजा ऐसा नहीं करता है तो लोगों को हटाने का अधिकार तो हो भाई, लेकिन Hobbes ने यह अधिकार दिया ही नहीं, जिसके वजह से इसकी आलोचना की जाती है। नेक्स्ट, क्लेरेंडन के द्वारा कहा गया, मैंने कभी कोई ऐसी पुस्तक नहीं पढ़ी जिसमें इतना अधिक रास विद्रोह हो। ये Hobbes की बुक को कह रहा है, लेवियाथन जो बुक है ना उस बुक को कह रहा है। इसमें इतना रास विद्रोह भरा हुआ है, विश्वासघात भरा हुआ है, State of Nature के कंडीशन से निकाल के विश्वासघात कर दिया भाई Hobbes ने तो, है उनको एक ऐसा राजा दे रहा है जो अत्याचार भी कर सकता है, जो डिक्टेटर भी बन सकता है, क्योंकि लोगों को ये राइट्स नहीं है कि वो उसको रिप्लेस कर सकते हैं, ठीक है। धर्म विद्रोह भरा हुआ है। तो इसके द्वारा कहा गया कि मेरी बस की हो ना भाई तो इसके इस लेवियाथन बुक को मैं जला डालूँ, कोई किसी काम का नहीं है। अब ऐसा कह के भाई क्रिटिसाइज़ किया जाता है। और भी काफ़ी सारे पॉइंट है क्रिटिसिज्म के, चलिए देखते हैं। यानी कि Hobbes के द्वारा जो डिक्टेटर या ऑटोक्रेसी का जो समर्थन किया गया है, जिसके वजह से उसको क्रिटिसाइज़ किया जाता है, इसने मानव स्वभाव का जो दोषपूर्ण चित्रण किया है कि इंसान मार काट में लगा रहता है, चोर है, झगड़ालू है, कपटी है, ये कहकर इसने सिर्फ वन साइडेड ही इंसान को एक्सप्लेन किया है।
है ना। इसका जो अदर साइड है प्यार मोहब्बत का, उसको एक्सप्लेन नहीं किया, ये हमने अपने फर्स्ट क्वेश्चन में देखा। थर्ड पॉइंट क्या है, Hobbes के द्वारा जो State of Nature या प्राकृतिक अवस्था की व्यवस्था दी गई है या ये जो बताया गया है, जस्ट एक फिलोसफी है, एक सपनों की दुनिया है, जैसे प्लेटो कहता है, क्योंकि एग्जिस्टेंस में, अस्तित्व में आज तक ये कभी नहीं देखी धरती पे, ना प्राचीन काल, ना मध्यकाल, ना आधुनिक काल, कभी भी नहीं, इसलिए इसको अनैतिहासिक कहा जाता है, अनहिस्टोरिकल कहा जाता है। फोर्थ पॉइंट क्या है, प्राकृतिक अवस्था में प्राकृतिक अधिकारों की मान्यता असंगत है। अब State of Nature की कंडीशन में Hobbes कहता है कि लोगों के पास कुछ नेचुरल राइट्स होते हैं, बट कैसे होंगे? लोगों के राइट्स तो एक दूसरे से खतरे में बने हुए हैं, उनको अपनी ज़िंदगी का ठिकाना तो है नहीं भाई, इसलिए प्राकृतिक अधिकार होंगे लोगों के पास State of Nature की कंडीशन में, ये कहा है Hobbes ने, जिसकी वजह से इसकी आलोचना की जाती है, क्योंकि उस टाइम लोगों के पास कोई राइट्स नहीं थे। फिफ्थ पॉइंट क्या है, लोग डर के कारण सत्ता के अधीन नहीं रह सकते। जैसे कि Hobbes ने कहा कि अब क्या होगा, Social Contract के बाद स्टेट बनेगा, स्टेट पे एक किंग होगा और यही किंग जनता पे राज करेगा, और ये राजा लोगों को डर दिखा के या शक्ति के बल पे अपना राज करेगा। बट जो Hobbes ने ये कहा कि डर दिखा के या अपने पावर को यूज़ करके जो राज करेगा, इसी वजह से इसको क्रिटिसाइज़ किया जाता है, क्योंकि लोग डर के कारण सत्ता यानी कि राजा के अंडर में रहेंगे तो वो घुटन की ज़िंदगी जिएंगे, घुट घुट कर जिएंगे। दुनिया के अंदर ऐसे कई सारे राजा रहे जिन्होंने जनता पे बहुत अत्याचार किया है। अगर ऐसा ही राजा होगा तो लोग कैसे जिएंगे, तो डर के कारण लोग जी नहीं पाएंगे भाई, इसलिए Hobbes को क्रिटिसाइज़ किया जाता है। जो इसकी बातें कही गई है वो अतार्किक है, इरेशनल है, क्योंकि आज तक पूरे हिस्ट्री में State of Nature की कंडीशन कहीं भी नहीं दिखती। सेवन पॉइंट क्या है, समझौता एक पक्षीय नहीं हो सकता। जैसे Hobbes ने कहा कि जो समझौता हुआ है, जो कॉन्ट्रैक्ट हुआ है, ये लोगों के बीच में हुआ है, इसके अंदर संप्रभु शामिल नहीं है। संप्रभु मतलब जो राजा है, जो लिवियाथन राजा इसको जो है वो इसमें शामिल नहीं है। लोगों ने मिलकर आपस में पहले समझौता किया, देन सारी सहमति इस बंदे को सौंप दी। बट Hobbes ने कहा कि जो समझौता है लोगों के बीच में हुआ है, ठीक है, लेकिन जो कंसेप्ट हमने समझा था चार्ट के अंदर कि लोगों ने अपनी सहमति दे दी है, बट समझौता लोगों ने पहले खुद अपने पास कर लिया है, देन राजा को सौंपी है, इसी वजह से इसकी आलोचना की जाती है। वन साइडेड कैसे हो सकता है भाई? सिद्धांत विरोधी तथ्य, एंटी प्रिंसिपल एलिमेंट्स इसके थॉट्स में निकलते हैं। क्या? जैसे कि व्यक्ति को विरोध का अधिकार नहीं होगा, ये चीज़ इसने गलत कहा, जिसकी वजह से इसको क्रिटिसाइज़ किया जाता है। जो प्रोटेस्ट का राइट है वो भी छीन लिया इसने। संप्रभु को असीमित अधिकार देके इसने एक राजा को बिल्कुल ही डिक्टेटर बना दिया, तानाशाही बना दिया, जिसकी वजह से Hobbes को क्रिटिसाइज़ किया जाता है। राज्य और सरकार में Hobbes अंतर नहीं कर पाया। देखो गवर्नमेंट और स्टेट में डिफरेंस होता है, अगर आप देखोगे तो जो गवर्नमेंट है वो फिक्स नहीं होती। जैसे कि हम अभी की बात करें तो पाँच साल में गवर्नमेंट चेंज हो जाती है, चेंज भी हो सकती है, वो रिपीट भी कर सकती है, बट चेंज तो हो ही जाएगी। बट स्टेट जिसका फिक्स बाउंड्री होता है, इसकी बाउंड्री तो यही रहेगी यार। अब पाँच साल, दस साल, बीस साल, पचास साल है, जब तक ये किसी और को जीत कर अपने में शामिल ना कर ले, हो तो ये फिक्स बाउंड्री ही।
तो इस तरीके से बट Hobbes का कहता है कि स्टेट और गवर्नमेंट दोनों एक ही है, बट आज का जो कॉन्सेप्ट है वो स्टेट और गवर्नमेंट को दोनों को अलग अलग मानता है, क्योंकि स्टेट एक फिक्स टेरिटरी के अंदर उसी जगह पर रहता है और गवर्नमेंट एक फिक्स टाइम पीरियड में चेंज होती रहती है। इस वजह से Hobbes को क्रिटिसाइज़ किया जाता है। राज्य एक निर्मित संस्था नहीं है। जिस तरीके से स्टेट को यानी कि राज्य को Hobbes ने कहा कि ये Social Contract के द्वारा बनाई गई है, इससे पहले स्टेट नहीं थी, बट ऐसा नहीं है। स्टेट ऐसा नहीं है कि कॉन्ट्रैक्ट करके बनाई गई है। क्या कहा जाता है कि राज्य एक निर्मित संस्था नहीं है, एक विकसित संस्था है। जैसे कि अरिस्टोटल ने कहा था, याद है आपको, मैंने आपको चैप्टर में बताया था कि स्टेट एक हिस्टोरिकल डेवलपमेंट का आउटकम है, रात रात नहीं बना वो। पहले लोग पैदा हुए, आपस में वो रहने लगे, फिर फैमिली बनी, लोग मिलकर सोसाइटी बनाते हैं, गांव बनाते हैं, फिर जाके छोटा कस्बा बनाते हैं, स्टेट बनाते हैं। तो एक काफ़ी लंबा प्रोसीजर होता है इसमें। बट इसने कहा कि लोगों ने कॉन्ट्रैक्ट करके स्टेट बना दिया है। तो राज्य एक ऐतिहासिक विकास का परिणाम है, ना कि कॉन्ट्रैक्ट का परिणाम है या कॉन्ट्रैक्ट का आउटकम है। इस वजह से Hobbes को क्रिटिसाइज किया जाता है। लेकिन Hobbes ने क्या कहा, राज्य तो भाई समझौते का परिणाम है, समझौते से बना हुआ एक राज्य है। निष्कर्ष के रूप में कहा जा सकता है कि राज्य ना तो ईश्वर द्वारा बनाया गया है और ना ही ऐतिहासिक विकास का परिणाम है, बल्कि व्यक्तियों की निश्चित आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए यह अस्तित्व में आया है, जो मानव द्वारा निर्मित एक कृत्रिम संस्था है। राज्य एक साधन बिल्कुल भी नहीं है। इस प्रकार स्टेट लोगों की नीड को पूरा करने के लिए आया है। That means लोगों ने राज्य को नहीं बनाया, लोगों ने मिलकर ही राज्य को बनाया है, और जब तक वो बना रहेगा जब तक लोग उसको चाहेंगे। लोगों के लिए राज्य है और राज्य लोगों के लिए है। इस प्रकार ये जो Hobbes का टॉपिक था हमारा वो खत्म होता है। I hope आपको ये क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। अगर समझ में आया तो प्लीज़ नीचे मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं। इस टॉपिक के जो नोट्स है Classical Political Philosophy के, उसके लिंक नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। आप नोट्स को लेकर अच्छे से और भी पढ़ सकते हो और वीडियो देख के तो टॉपिक को मज़ेदार तरीके से समझ सकते हो। इस वीडियो को सभी जगह अपने फ्रेंड्स के पास शेयर करें। अगर चैनल पर नहीं हो तो प्लीज़ अभी के अभी इसको सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन करें। ये वीडियो आपको कैसी लगी है नीचे मुझे कमेंट बॉक्स में बताकर मेरे मोटिवेशन को बढ़ाएं। मिलूंगा आपसे मैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। जय हिंद, जय भारत।